जय हिंद दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि आप सभी को पता है, बिहार स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा आपका इंटर लेवल एग्जामिनेशन की फॉर्म आ चुकी थी और ये फॉर्म भरा भी जा रहा है। इसकी लास्ट डेट आपकी नौ तारीख है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये डेट आपका सत्ताईस तारीख को सत्ताईस सितंबर से आ चुका है। लास्ट डेट आपकी क्लोजिंग डेट ऑनलाइन एप्लीकेशन की ग्यारह तारीख है और पेमेंट करने की लास्ट डेट नौ तारीख को है ग्यारह बज के फिफ्टी नाइन पी एम तक। लेकिन बहुत ऐसे स्टूडेंट्स हैं, बहुत ऐसे कैंडिडेट हैं जिन्होंने रजिस्ट्रेशन तो कर लिया, लेकिन जब वो पेमेंट करने जा रहे हैं तो उनका payment failed हो जा रहा है, या फिर किसी किसी का पेमेंट डन हो जाने के बाद वो अपडेट नहीं हो रहा है, सक्सेसफुल नहीं दिखा रहा है वहाँ पर। ऐसे भी बहुत ऐसे कैंडिडेट हैं जिनको ये दिक्कतें आ रही हैं। तो उन सभी कैंडिडेट के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। ऐसे देखिए, ऐसे बहुत सारे वीडियो बनाए गए हैं, लेकिन आपको एक चीज़ मैं बताता हूँ। स्टार्टिंग में मेरा भी पेमेंट फेल हो चुका था। मैंने भी जब पेमेंट किया था तो मेरा पेमेंट अकाउंट से मनी डिडक्ट हो गई थी। मनी आपकी क्या हो गई थी, डिडक्टेड हो गई थी। लेकिन वह तीन से चार दिन बाद आपका क्या हुआ, ये सक्सेसफुल हुआ। तो आप एक चीज़ कर सकते हैं, अगर आपने एस बी आई से अगर पेमेंट किया है तो आप ये जो आपका ईमेल आईडी दिख रहा है इस पर मेल कीजिए। अगर आपने ICICI पेमेंट से किया है तो इस ईमेल आईडी पर आप क्या कीजिए, मेल कीजिए। और मेल करते टाइम आप अपना नाम, कैंडिडेट का name, registration number, mobile number, email ID, इसके बाद अमाउंट, आपका अमाउंट कितना डिडक्ट हुआ है, फाइव फोर्टी हुआ है या कम हुआ है। अमाउंट के बाद आप पेमेंट मोड लिखिएगा, ज़रूर पेमेंट का मोड लिखिएगा कि आपने पेमेंट किससे किया है, रुपए रुपए से किया है, क्रेडिट कार्ड से किया है, यूपीआई से किया है, डेबिट कार्ड से किया है, ठीक है। और आपके पास अगर इन सब चीज़ों के बाद भी अगर आपके पास अगर फ़ोटो है, फ़ोटो तो आपके पास होगा जो पेमेंट किया है, तो आप उसका स्क्रीनशॉट स्क्रीनशॉट लेकर आप उसे ईमेल पे लगा दीजिएगा और यहाँ पर ईमेल कर दीजिए। दो, अगर आपने जिससे किया है, एस बी आई से किया तो एस बी आई से ईमेल कीजिए, अगर आपने ICICI से किया है पेमेंट गेटवे से तो आप इससे ईमेल कीजिए। फ़ोन नंबर नहीं लगेगा, मैं क्लियर कट बता दे रहा हूँ, मैंने भी बहुत फ़ोन किया, फ़ोन नंबर नहीं लगेगा, आप मेल कीजिए। आपको अगर लगता है तो आप एक दिन में दो बार मेल डाल दीजिए, तीन बार मेल डालिए, लेकिन वेट कीजिएगा, ट्वेंटी एट से फोर्टी एट आवर्स तक आप वेट कीजिएगा। अभी दिन है, अभी कम से कम आपके पास दस दिन बचा हुआ है, तो आप वेट कीजिए। और अगर आपको लगता है कि एंड तक अगर नहीं हो रहा है तो फिर लास्ट यही तरीका है कि आप आठ या नौ तारीख को, आठ या नौ नवंबर को आप एक बार क्या कीजिएगा, रीपेमेंट कर सकते हैं। लेकिन मैं अभी आपको सजेस्ट रीपेमेंट की नहीं करूँगा, क्योंकि रीपेमेंट आप कीजिएगा आपका तीन से चार दिन बाद ये सक्सेसफुल होगा और वो पेमेंट आपकी फंस जाएगी। तो इसीलिए आप तीन से चार दिन वेट कीजिए और ईमेल कीजिएगा। बहुत ऐसे स्टूडेंट हैं, मैं एक चीज़ बताता हूँ, बहुत ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने ईमेल अभी तक आपका ईमेल नहीं किया और उनका तो भी पेमेंट क्या हुआ है, सक्सेसफुल हो चुका है, पेमेंट आपका सक्सेस हो गया है। तो ऐसा दिक्कत नहीं है। देखिए पेमेंट सक्सेस होगा लेकिन उसमें समय लग रहा है और दिक्कत है कि आपके पास अभी डेट कम है, समय कम बचा है, तो आप इसलिए ईमेल कीजिए। ईमेल कीजिएगा तो आपकी ईमेल को वो प्रायोरिटी पे लेंगे, आपकी ईमेल को वो लोग प्रायोरिटी बेसिस पे लेंगे और जल्द से जल्द वो लोग प्रोसेस करेंगे इसको कंप्लीट करने का। बाकी बहुत ऐसे स्टूडेंट हैं जो मुझसे ये पूछ रहे हैं कि क्या डेट एक्सटेंड होगा, डेट एक्सटेंड होगा कि नहीं होगा। देखिए इसके रिगार्डिंग अभी तक Bihar SSC ने कुछ अपडेट नहीं दिया है, कुछ भी अपडेट आपका अभी तक नहीं मिला है, तो इसलिए आप डेट एक्सटेंड की बात नहीं कर सकते हम, क्योंकि इस, इन्होंने स्टार्टिंग में ही आपका लमसम साठ दिन समय दिया था। तो आप ये काम कर सकते हैं कि आप अभी फॉर्म भर दीजिए जल्द से जल्द, पेमेंट फंस रहा है तो कुछ दिन वेट कीजिए, आप उन्हें मेल कीजिए और मेल करने के बाद दो से तीन दिन वेट कीजिए और मेल आप डेली कर, करते रहिए, मेल कीजिए ज़रूर। पेमेंट दोबारा रीपेमेंट मत कीजिएगा, रीपेमेंट तभी कीजिए जब आपको लगता है कि भाई मेरा अब कुछ नहीं होगा और मुझे एग्ज़ाम देना है, तो आप नौ तारीख को रीपेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। और दूसरी चीज़ है कि इसके रिगार्डिंग अगर कोई अपडेट होगा, अगर डेट एक्सटेंड का कोई अपडेट होगा तो मैं उसके रिगार्डिंग आपको वीडियो बना दूंगा। तब तक के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कोई भी डाउट है तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं रिप्लाई करूंगा। आपको ईमेल का फॉर्मेट चाहिए मैं भी वो भी प्रोवाइड कर दूंगा, आप मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने वीडियो में अपने दोस्तों में वीडियो शेयर कीजिए। जय हिंद।